2023 अब एंड होने वाला है, कुछ ही घंटे यहाँ पे रह चुके हैं और ऐसे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं 2023 में crypto Market का जो रुख रहा है वो ऊपर की तरफ ही रहा है और bitcoin के प्राइस 160 170 परसेंट बढ़े हैं इस साल। अगर bitcoin 160 170 परसेंट तक बढ़ा है तो भैया बहुत है बहुत सारे cryptocurrencies के लिए, उनको तो मौका चाहिए और मौका मिला है बहुत सारी cryptocurrencies को। तो आज हम यही डिस्कस करने वाले हैं। हमने ऑलरेडी बात की थी लेकिन आज फिर से डिस्कस करना ज़रूरी है आखिरी टाइम पे कि 2023 में बहुत सारी crypto को पंख लगे हैं, बहुत सारी क्रिप्टोज चाँद पे गई हैं और उनमें से पहली जो crypto है जिसके प्राइस बड़ी तेज़ी से कुछ ही महीनों में बढ़े हैं। अगर हम लास्ट के सिक्स मंथ की बात करें ना 2023 के, तो इसी सिक्स मंथ में बहुत सारी नई crypto भी आई, वो भी अच्छी पंप हुई क्योंकि मार्केट जब अच्छा चलता है तो नई crypto भी पंप हो जाती है। तो पहला है ऑडी। ऑडी जब से आया मार्केट में पंप कर रहा है, दो डॉलर से इसके प्राइस आज एट्टी डॉलर तक पहुंच चुके हैं। दो डॉलर की crypto एट्टी डॉलर तक पहुंच चुकी है। 2050, 90 डे का आप चार्ट देखेंगे 2050 है, लेकिन उससे पहले बहुत अच्छा पंप कर चुका है। तो चार पाँच हज़ार परसेंट की रैली कहीं नहीं गई ऑडी की, ठीक है। तो ज़बरदस्त रैली, ज़बरदस्त मूवमेंट इस नए crypto ने दिखाया 2023 में। आज आखिरी दिन है तो कुछ Coins में करेक्शन दिख रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से थोड़ा सा प्राइस में नीचे हज़ारों से थोड़ा सा कम हो गया है, ठीक है। ऑलरेडी चार चार हज़ार परसेंट तक पंप हुए हैं। नियॉन की बात करता हूँ तो ये भी चार हज़ार परसेंट तक पंप हुआ है, लेकिन अभी 2700 दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि चार्ट अगर आप देखोगे यहाँ से नीचे आया है, तो अगर थोड़ा सा भी नीचे आ जाए तो हज़ारों में थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है और यही रीज़न है। लेकिन नियॉन की भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है पिछले नब्बे दिन में, चार हज़ार परसेंट की रैली इस कॉइन ने भी दिखाई है 2023 में। नेक्स्ट है हीलियम मोबाइल। इसका हाल भी वही नियॉन जैसा है, ये भी चार हज़ार परसेंट पंप हुआ है, अभी चौबीस सौ परसेंट है क्योंकि इसका प्राइस भी थोड़ा नीचे आया है, है ना। और ये जितने पंप हुए हैं जनवरी मंथ में भी इनके पास एक मौका है कि थोड़ा सा मूवमेंट जनवरी में भी ये सारे कॉइन दिखा सकते हैं। डिपेंड करता है थोड़ा bitcoin का क्या मूवमेंट रहेगा। लेकिन हीलियम मोबाइल zero point double zero three dollar पे प्राइस है और ये भी चार हज़ार परसेंट पंप हुआ है पिछले नब्बे दिन के अंदर। नेक्स्ट टाइम म्यूबी। म्यूबी की बात करूं ज़ीरो पॉइंट टू डॉलर पे करंट प्राइस है और इसके प्राइस भी बहुत तेज़ी से बहुत अच्छे ग्रो हुए हैं। बहुत सारी वेल्स ने मिलियंस ऑफ डॉलर भी बनाए हैं इस कॉइन से और इसका प्राइस भी चार से पाँच हज़ार परसेंट ऊपर गया। ये भी थोड़ा सा नीचे आया है जिसकी वजह से तीन हज़ार सात सौ परसेंट, लेकिन नब्बे दिन में ये भी चार से पाँच हज़ार परसेंट की रैली दिखा चुका है। तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस म्यूबी की भी दिखी हमको 2023 में।
लास्ट दिसंबर मंथ में आई थिंक 15 दिसंबर के आसपास Bonk की नई लिस्टिंग हुई थी Binance के ऊपर, तब से करेक्शन आया Bonk में। पिछले दो हफ्ते करेक्शन के बीते हैं। जनवरी थोड़ा सा रिलीफ मिल सकता है Bonk को, ठीक है, लेकिन 2023 Bonk ने अपने नाम किया है। सिर्फ दो तीन महीने में 16,000% की रैली दिखाई और पूरे 2023 में 33,000%। 2022 दी 30 दिसंबर को ऑल टाइम लो लगा था और तब से लेके अब तक जो पीक रहा है 2023 में जो नया ऑल टाइम हाई लगाया उस उस तक उस तक हम देखें तो 33,000%, 33,000% की रैली दिखाई है Bonk ने। बहुत बड़ी रैली, बहुत ह्यूज रैली 2023 को खुद के नाम किया। सबसे ज़्यादा पंप होने वाला कॉइन Bonk रहा है 2023 में। इस लिस्ट में नेक्स्ट कॉइन है S L S L N D यानी सोलैंड, और इसकी बात करूं तो सोलैंड थ्री डॉलर पे ट्रेड कर रहा है, हाई लगाया थ्री पॉइंट फाइव डॉलर का, और ये भी तकरीबन एक हज़ार परसेंट की रैली दिखा चुका है इस 2023 में। लेवल उठे थे ज़ीरो पॉइंट टू डॉलर से, वहाँ से उठते उठते आज ये थ्री डॉलर को भी क्रॉस कर चुका है। तो सोलैंड ने भी अच्छी रैली दिखाई है 2023। नेक्स्ट आता है इसके अंदर इंजेक्टिव I N J coin, नया ऑल टाइम हाई ऑलरेडी ये भी लगा चुका है, थर्टी सेवन डॉलर के लेवल हैं, फोर्टी फाइव के करीब इसका फोर्टी को क्रॉस किया और अभी थर्टी सेवन पे चल रहा है। दो से तीन हज़ार है ना, तीन हज़ार के करीब परसेंट के करीब इसकी भी रैली आई है 2023 में, तो अच्छी रैली दिखाई इंजेक्टिव। नेक्स्ट है बिग टाइम। बिग टाइम की ने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है पिछले कुछ महीनों में, हज़ार परसेंट की रैली इसने भी दिखाई है। प्राइस थोड़ा नीचे है, 0.5 तक है और वन डॉलर तक इसने हाई लगाया है, तो अभी 630 परसेंट यानी हज़ार परसेंट तक ये भी गया है अगर हम वन डॉलर से कंपेयर करें तो, और कुछ महीने में। नेक्स्ट है सोलाना, टॉप टेन की cryptocurrency, क्या ही परफॉर्मेंस दी है, गजब की परफॉर्मेंस। सोलाना इकोसिस्टम के कॉइन भी सोलाना की वजह से बहुत अच्छे जंप हुए हैं। सोलाना एक हज़ार परसेंट पंप हुई इस 2023 के अंदर, आठ दस डॉलर से एक सौ बीस, एक सौ तीस डॉलर की रेंज। नेक्स्ट है ट्रायस टोकन। ट्रायस टोकन की बात करें, पंद्रह डॉलर के लेवल हैं और बारह सौ परसेंट की रैली इसने भी दिखाई है, एक डॉलर से सीधा पंद्रह डॉलर, यानी अच्छी मूवमेंट 2023 में इस कॉइन की भी हमको देखने को मिली है। नेक्स्ट है टीआरबी। आज भी टीआरबी पंप हो रहा है, तीन सौ डॉलर के करीब लेवल आ चुके हैं सात डॉलर से। 2023 तो नहीं, पिछले कुछ महीनों से इस कॉइन में अच्छी मूवमेंट आई है और ये भी 2500 परसेंट तक पंप हुआ है इस 2023 के अंदर। नेक्स्ट है रेंडर, और रेंडर की भी 2023 में 1000 परसेंट की रैली दिखी है, यानी हर महीने आप यूँ लगा लीजिए 100 परसेंट, हर महीने तो नहीं बढ़ा, लेकिन अगर कंपैरिजन करें तो यहाँ पे मतलब 10 महीने 100 परसेंट रहा है, दो महीने यूँ समझ लीजिए कुछ नहीं हुआ, और हज़ार परसेंट की टोटल रैली दिखी है 2023 के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है कैश को लेके, यानी कैस्पा। कैस्पा को कैसे भूल सकते हैं, ये इसी ने नए ऑल टाइम हाई की शुरुआत की, उसके बाद Bonk, उसके बाद एंजेकेटिव, ऑप्टिमिज्म, है ना। सिर्फ नवंबर दिसंबर में ये लगे हैं ऑल टाइम हाई, और कैस्पा ने भी नया ऑल टाइम हाई लगाया 0.11 के हाई, 0.15 तक का हाई लगाया, 0.11 पे लेवल है, और ये भी दो दो हज़ार दो सौ तीन, दो हज़ार तीन सौ परसेंट की रैली दिखाई है, क्योंकि अभी थोड़ा नीचे है, तो अच्छी मूवमेंट कैस्पा ने भी 2023 में दिखाई। नेक्स्ट आता है इस लिस्ट में एन ओ एस यानी नोसाना कॉइन, और ये 0.6 डॉलर पे चल रहा है, 0.8 के हाई लगाए हैं, और इसने जो रैली दिखाई है 4000 परसेंट की रैली दिखाई है 2023 के अंदर। चाँद पे जाने वालों की कमी नहीं रही 2023 में, बस bitcoin का Support मिला, और ये तो एक ट्रेलर था जो bitcoin की थोड़ी सी Support रही, 100 से 200 परसेंट के करीब जंप आया bitcoin का, है ना। तभी आप देखो कितने सारे Coins कितने हज़ारों परसेंट पंप हो गए। जब bitcoin अपने नए हाई पे जाएगा, जब bitcoin का बुल रन शुरू होगा, तो बाकी crypto Market में क्या हो सकता है आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। नेक्स्ट है हेलो लैब 4000 परसेंट। अगर आप देखेंगे पूरे एक साल के अंदर 0.19 पे चल रहा है, 0.20 का हाई है। हेलो लैब्स अभी भी अपने हाई पे चल रहा है और 4000 परसेंट पंप हुआ है ये कॉइन 2023। लास्ट एंड फाइनल अब कॉइन है नेकामोटो गेम्स। नेका भी आप बोल सकते हो 1.7 का प्राइस है डॉलर का, 2.2 डॉलर का हाई लगाया है, और ये भी 2000 से लेके 2500 परसेंट पंप हुआ इस 2023 के अंदर। ये कुछ Coins हमने डिस्कस किए हैं, क्योंकि सारे Coins अगर डिस्कस करने जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। लेकिन 2023 में बहुत सारी क्रिप्टोज चाँद पे गई हैं जो बच गई हैं, और बाकी सब भी और चाँद पे जाएंगी 2024 में जैसे ही बुल रन का बुल रन शुरू होगा। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं, रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।